को दोस्तों कि सब्सक्राइब करो अगर आप वीडियो पर नय हो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको कमेश्ट के लिटेस्ट वीडियो स्ट्रिक्स के साथ मिल सके है ठीके दोस्तों तो जैसा कि हम लोग है पेसी क्लेचर पढ़ाई कर रहे हैं और इसमें को लोगों ने दो रूल सीख लिये हैं कैसे हम लोग IPC Nomenclature करते हैं इसके बारे मुझे बारे मुझे कुछ कुछ सीखा है तो रूल नंबर 3 भी पढ़ना बनता है ना तो रूल नंबर 3 हम लोग पढ़ते हैं और आई यह वीडियो को सुरू करते हैं और वीडियो को अच्छी ल लावा जो बस्ते हैं वो सब्स्ट्टिट्वेंट बन जाते हैं और गोले में भल लेते हैं यह हमारी है ठीक है कहीं आपको लिखाने मिलेगा कि गोले में भल लेते हैं । सबसे पहले यहां पे प्रॉब्लम यह आ रही है कि हम लोग अगर complex substituent आ गया तो उसका nomenclature कैसे करेंगे यही तो प्रॉब्लम आ रहे है तो उसी के बारे में तो रोल नंबर 3 हमको बता रहा है या टैंसन किस बात की हमारा बनाया रोल नंबर 3 है यह देखिए पहले तो यह आपको छोड़ी से ट्रिक बता देता हूं सबसे बात आए कि complex substituent होता क्या है सब्सक्राइब क्या होता है सर तो हमें बताईए तो complex substituent बताता हूं मैं एक ट्रिक के साथ जब substituent में branching होती है तो उसे हम लोग complex substituent कहते हैं क्यूं क्यूंकि उसका ipc nomenclature थोड़ा सा कठीन हो जाता है थोड़ा सा ठीक है दोस्तों तो उसका भी निवारान मेरे पास है बस आप वीडियो को पूरा देखते रहेगा करेंगा यह देखिए यह जैसे हमने एक example ले ठीक है आपको यह भी बता दू जहां जहां पर कोना है जहां जहां पर कोना है वहां वहां पर क्या रहता है सब्सक्राइब करक्णारे है यह ज्युदा हुआ है इस चैन में लेकिन इस कार्वन सब्सक्राइब चीट बन गया ठीक है अब इसका नाम मैं आपको बता देता हुं चिंता मत करिया समझ में आगे नेक्स्ट वीडियो में कॉस्चन कराऊंगा आपको सब कुछ क्लियर करके चलेंगे हम लों कुछ नहीं छोड़ेंगे ठीक है यह देखिए इसका नाम में बता दूं आपको चुकि 8 कारबन है तो ऑक्त हो गया चुकि सिंगल बॉंड है तो एन हो गया अब बताता हूं चार नंबर पर आपको क्या मिला इसका नाम बताएं टर्सियरी क्योंकि यह टर्सियरी कारबन से यह प्रिंसिपल चेन में जुड़ा हुआ है तो टर्सियरी और यह चार कारबन है तो चार कारबन का यह क्या होता है ब्यूट और चुकि यह एलकिल ग्रूप के मतलब यह सब्चेट्वेंट है तो एलकिल हो गया तो ब्यूट का क्या हो गय टू कार्बन का मतलब इथाईल और चुक्क यह एलकील है तो आईल जूड़ गया इथाईल हो गया एथ होता है इल जूड़ गया इथाईल हो गया ठीक टैंसर नॉट्ट विकॉज इस्टेडवित आकास चैनल इस यह रंदे यूट्यूब ठीक है यह देखिए अब बताते हैं चार नंबर पर क्या लगा है टर्शेरी भी उठाईल पास नंबर पर क्या लगा है इथाईल और यह आठ कार्बन की चैन और सिंगल बॉंड है सब में एन नाम आपका हो गया फोर टर्शेरी भी उठाईल फाइफ इथाईल और 10 जनरल नेम ऑफ कॉंप्लेक्स सब्चेट्वें टर्शेरी भी उठाईल है ठीक है और यह भी एक देख लेते हैं इसी साल में यह देखिए यह कार्बन की चैन ले लिया इसकी यह प्रिंसिपल चैन हो गई यह दोनों सब मिठाईल लगा है इधर भी मिठाईल लगा है वन वन डाई मिठाईल डाई मिठाईल डाई मिठाईल और यह चुकि यह वन टू थ्री ऑफोर है इसका भी नाम होई ब्यूटीन हो गया ब्यूटीन मतलब इल जुड़ा है तो ब्यूटील हो जाएगा और क्या वन वन डाई म U iMethyl आपका थाइल है मतलब इसका दूसरा नाम यह ठीक है 1-1-dimethyl भी कह सकते हैं आप जैसे अगर इसका 123 इसमें अगर आप यह प्रिंस्पल चेन लेते हैं तो दो सर्जिट्रेंट मिल गए तो यह होगी आपका रूल नमबर थ्री और नहीं समझ में आए तो मैं आपको कोशन करके समझाता हूँ मिलते हैं नेक्ट वीडियो में अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब और सपोर्ट जरूर करें और कमेंट में बताईए आपको वीडियो कैसी लगी मिलते नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद जहिंद